बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Ainys Cooking YouTube channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ masala chicken की बहुत ही ज़बरदस्त और यूनिक रेसिपी। चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। सबसे पहले टोमेटो प्यूरी तैयार करेंगे, जिसके लिए एक पैन में पानी ले लेंगे हस्ब ज़रूरत। 3 अदद टमाटर लेके कट लगा लेंगे, बिल्कुल ऐसे। टमाटर को पानी में शामिल कर देंगे और 2 मिनट के लिए बॉईल करेंगे ताकि इसकी स्किन सॉफ्ट हो जाए और ईज़िली रिमूव हो जाए। 2 मिनट के बाद टमाटर को पानी से निकाल लेंगे और ठंडा कर लेंगे। जब टमाटर ठंडे हो जाएंगे तो हम इसकी स्किन रिमूव कर लेंगे। बहुत ईज़िली इसकी स्किन रिमूव हो जाएगी, आप देख सकते हैं। अब इन टमाटर को हम एक ब्लेंडर में शामिल करेंगे और इसकी प्यूरी तैयार कर लेंगे। ये देखिए टमाटो प्यूरी तैयार है, बिल्कुल फाइन इसका पेस्ट जैसा बन गया है। अब एक कढ़ाई में हम ले लेंगे ऑयल हाफ कप, साथ ही इसमें शामिल करेंगे अनियन पेस्ट यानी प्याज का पेस्ट हम इसमें शामिल करेंगे आधा कप। थोड़ा सा प्याज को हम गोल्डन होने देंगे और अब हम इसमें शामिल करेंगे 1 टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट। आप चाहें तो क्रश किया हुआ अदरक और लहसुन भी इसमें शामिल कर सकते हैं। थोड़ा सा अदरक और लहसुन को सौते करेंगे और फिर इसमें हम शामिल कर देंगे 1 किलो चिकन। ये बोन के साथ मैं चिकन यूज़ कर रही हूँ। चिकन का कलर थोड़ा सा चेंज होके वाइट हो जाए तो फिर हम इसमें शामिल करेंगे मसाले। सबसे पहले मैं इसमें शामिल करूँगी नमक 1 टेबलस्पून, हल्दी हाफ टेबलस्पून, लाल पिसी हुई मिर्च 1 टेबलस्पून, धनिया पाउडर 2 टेबलस्पून और पिसी हुई काली मिर्च 1 टीस्पून। सब मसालों को खूब अच्छे तरीके से भून लेंगे चिकन के साथ। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मसाले खूब अच्छे तरीके से भुन चुके हैं। अब मैं इसमें शामिल करूंगी टोमेटो प्यूरी जो हमने तैयार की थी। 3 टमाटर से हाफ कप टोमेटो प्यूरी तैयार हो गई है और इसे खूब अच्छे तरीके से भून लेंगे। भुनाई बहुत ही ज़रूरी होती है खाने में, जितनी ज़्यादा अच्छी भुनाई की जाएगी उतना ही अच्छे फ्लेवर्स निकल के आते हैं। अब हम इसमें शामिल करेंगे दही हाफ कप। इस दही को मैंने फेंट लिया था पहले। अब हम इसमें शामिल करेंगे कैशू पेस्ट 2 से 3 टेबल स्पून। 8 से 10 काजू लेके ब्लेंडर में डाल के थोड़े से पानी के साथ आप इसे ब्लेंड कर लें। बहुत आसानी के साथ ये पेस्ट तैयार हो जाएगा। अब हम इसे खूब अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे।
मिक्स करने के बाद चूल्हे की आंच को हल्का कर देंगे और इसे कवर करके पकने देंगे 10 मिनट के लिए। चिकन जल्दी गल जाती है और हम इसकी भुनाई भी काफ़ी कर चुके हैं। तो 10 मिनट के बाद देखते हैं, माशाल्लाह से चिकन बहुत अच्छे तरीके से भुन चुकी है। ऑयल ऊपर आ गया है, सारा मसाला भुन चुका है और चिकन भी गल चुकी है। अब मैं इसमें शामिल करूँगी कसूरी मेथी 1 टेबल स्पून। इसे हाथ से आप ऐसे मसल के डालेंगे तो इसका फ्लेवर और अच्छा निकल के आएगा, बहुत अच्छी खुशबू आएगी इसकी। साथ ही इसमें शामिल करेंगे गरम मसाला पाउडर 1 चुटकी, हरी मिर्चें 8 से 10 और थोड़ा सा अदरक। बस अब इसको मिक्स करेंगे। थोड़ी सी हमें इसकी ग्रेवी रखनी है, बिल्कुल शोरबे वाला सालन नहीं रखना और ना ही बिल्कुल ड्राई मसाला रखना है, तो इसलिए हम इसमें शामिल करेंगे पानी आधी प्याली। मिक्स करेंगे अच्छे से और कवर कर देंगे 2 से 3 मिनट के लिए हल्की आंच पे। 2 से 3 मिनट के बाद देखते हैं, माशाल्लाह masala chicken बहुत ही ज़बरदस्त बन के तैयार हो गई है। आप इसकी ग्रेवी चेक करें और माशाल्लाह इसका कलर भी बहुत प्यारा आया है और खुशबू बहुत ही ज़बरदस्त आ रही है इसमें से। बस अब मैं इसको डिश आउट करूँगी। एक दफ़ा रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो जनाब वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।